हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे ITI Fitter Fighter channel में। तो हमारा एक लाइव डिस्कशन हमारा रह गया था लाइव टेस्ट पार्ट 26, जिसमें हमारे लिमिट फिट टॉलरेंस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, तो इसलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा। इस टाइप के एग्जाम में क्वेश्चन आ जाते हैं, इसलिए आपको वीडियो अंत तक देखना चाहिए। तो किस क्वेश्चन किस प्रकार से आते हैं, तो हम यहाँ पे एक, एक एग्जाम्पल के तौर पे लेते हैं। पहले आपको पता होना चाहिए कि बी I S के आधार पे हमारे जो होल के प्रकार होते हैं 25 होते हैं, जिसे हम मौलिक विचलन भी बोलते हैं, जिन्हें हम कैपिटल लेटर से डिनोट करते हैं। ठीक है, इसी प्रकार से बी I S पद्धति में ही हमारे जो सा-, साफ्ट होते हैं वो भी हमारे 25 प्रकार के होते हैं, जिन्हें हम स्मॉल लेटर से दर्शाते हैं, मतलब कि जिन्हें हम मौलिक विचलन बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कैपिटल जे वन जे है, तो यहाँ पे ये स्मॉल जे होगा। ठीक है, यहाँ पे मिसप्रिंट है, और जो हमारा होल होगा या जो यहाँ पे पहले लिखा होगा वो हमारा कैपिटल लेटर में होता है। यह कहने का मतलब जो भी हमारे होल बेसिस पद्धति में जितने भी लेटर होंगे वो क्या होंगे, कैपिटल लेटर में लिखे जाएंगे। जो सॉफ्ट बेसिस पद्धति पे जो भी हमारे, अ, लेटर होंगे वो स्मॉल लेटर में दर्शाए जाएंगे। अब यहाँ पे सीधा क्वेश्चन पे आते हैं, किस प्रकार से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो एक एग्जाम्पल पे हम लिखते हैं 50 और यहाँ पे लिख लेते हैं एच एट और जी सेवन। ठीक है, तो यहाँ से क्वेश्चन में क्लियरेंस फिट भी पूछा जाता है, तो अगर आप कहेंगे तो हम, अ, नेक्स्ट वीडियो में क्या किस प्रकार से हम फिट फिट पता करते हैं कि हमारी कौन सी फिट है। तो और एक आपका फिगर से भी इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं कि इसमें आपको बताना होता है कि कौन सा इसमें, अ, लि-, अ, फिट है ना। और इस टाइप का दूसरा एक और एग्जांपल दे देते हैं कि इस टाइप का आपको फिगर दे देगा, डायग्राम दे देगा, इसमें आपका पूछेगा कि कौन से फिट है। इन दो फिगरों में पूछा जाता है कि कौन सा फिट है। अगर आप कहते हैं कि ये चीज़ें हमको नहीं आती हैं तो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में कम बता देंगे, लेकिन आपको कमेंट करके बताना होगा। ठीक है, तो अगर अधिक से अधिक कमेंट आते हैं तो इस, इसके बारे में भी हम नेक्स्ट डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, लेकिन आज की वीडियो में जो क्वेश्चन है उससे रिलेटेड हम डिस्कस करेंगे। तो हमसे यहाँ पे पूछा गया है तो इसमें हमको क्या बताना, आप 50 एच एट और जी सेवन में क्या, तो 50 क्या है, पहले बात एग्जाम में यहाँ पे आता है, तो 50 हमारा यहाँ पे क्या होता है, बेसिक साइज होता है। जो एच एट होता है, एच एट का मतलब क्या होता है, ये हमारा होल है। ठीक है, होल का, अ, होल बेसिस पद्धति है। फिर इसके बाद आठ क्या, तो आठ का मतलब यहाँ पे है कि जो हमारा टॉलरेंस ग्रेड है, होल, होल का जो टॉलरेंस ग्रेड है कितना है, I T eight है। ठीक है, कितना है, I T eight. तो होल का टॉलरेंस ग्रेड को ये दर्शाता है। जी सेवन क्या है, ये हमारे सॉफ्ट के टॉलरेंस ग्रेड को दर्शाता है। सॉफ्ट के टॉलरेंस ग्रेड कितना है, I T seven है। तो इस प्रकार से यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। अब यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि पचहत्तर एच एट जे सेवन में एच जे, जे सेवन का क्या अर्थ है। तो जो आप, आपको अपान में दिखेगा, मतलब कि आब्लिक के बाद में, वो हमारा सॉफ्ट होता है, जो ऊपर दिखेगा वो हमारा होल होता है। ठीक है, इस प्रकार से याद करना है। और यहाँ पे जे जो होगा स्मॉल लेटर में होगा, जैसा कि हमने स्टार्टिंग में बताया। तो यहाँ पे क्या पूछा गया, जे सेवन का क्या अर्थ है, तो सॉफ्ट पर जे सेवन की टॉलरेंस है, ये इसका मतलब होता है। अगर यहाँ पे एच एट का मतलब पूछता है तो होल पर I T, यहाँ पे कुछ मिसप्रिंट है क्या शायद, तो होल पर यहाँ पे एच एट होना चाहिए, है ना, यहाँ पे एट होना चाहिए। तो होल पर I T eight की टॉलरेंस है, ये हमारा राइट आंसर होता, लेकिन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग राइट आंसर हमारा ए ऑप्शन होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। लिमिट फॉर लिमिट और फिट्स के बी I S system के अनुसार 18 ग्रेडों को टॉलरेंस द्वारा संबोधित किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे बताना था कि लिमिट फिट के बी I S के आधार पर 18 ग्रेडों को टॉलरेंस किसके आधार पर दर्शाया जाता है, तो ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। इसको I T zero और I T zero one इससे I T one से I T सोलह तक दर्शाते हैं, तो ये राइट आंसर हमारा डी ऑप्शन हो जाएगा। इसमें आपको कंफ्यूजन नहीं होना क्योंकि यहाँ पे डायरेक्ट I T one से I T अठारह तक ऑप्शन में दे देगा। तो यहाँ पे जो स्टार्टिंग आपको ये चीज़ याद रहे, यहाँ से कन्फ्यूजन होता है ना, तो यहाँ से ये चीज़ आपको याद रखना, I T zero one से I T zero या ऐसे करके याद सक याद कर सकते हैं। I T zero से I T zero one, फिर I T one, फिर I T two, I T three, I T सोलह तक टोटल यहाँ पे हमारे अठारह आ जाते हैं। ये क्या होते हैं, हमारे बी I S में टॉलरेंस ग्रेड होते हैं। जब हमने आपको ट्रिक बताया था कि अगर बी एस I में टॉलरेंस ग्रेड पूछता है, बी एस I में टॉलरेंस ग्रेड कितने होते हैं, वो सोलह होते हैं। और बी I S में अगर पूछा जाए तो वहाँ पे कितने होते हैं, अठारह होते हैं। कैसे याद करना था, हमने बताया था जो इंडिया का डिजिट है वो सबसे ज़्यादा होगा, क्योंकि बी I S से क्या है, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड, एक इंडिया की ये पद्धति है, जबकि अदर कंट्री की बी एस I है, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय पद्धति। तो इसमें सोलह टॉलरेंस ग्रेड होते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फ्रेंड्स, क्लियरेंस फिट कितने प्रकार की होती है? क्लियरेंस फिट आपकी दो प्रकार की होती है, एक होती है आपकी रनिंग फिट, दूसरी होती है स्लाइड फिट, ठीक। रनिंग फिट में हमने आपको बताया था कि जो भी बियरिंग और शाफ्ट है इनके मध्य जो भी हमारा फिट प्राप्त होता है हमारा रनिंग फिट प्राप्त होता है। स्लाइड फिट में जैसे हमारे power axle machine, shaper machine, इन मशीनों में क्या होता है हमारा आ, कौन सी फिट प्राप्त होती है, स्लाइड फिट प्राप्त होती है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाता है इंटरफेरेंस फिट कितने प्रकार की होती है, वो हमारी थ्री प्रकार की होती है, आपको पता होना चाहिए। नंबर एक होती है ड्राई फिट, दूसरी हमारी कौन सी फोर्स फिट होती है, और तीसरी होती है श्रिंकेज फिट। फिर से याद याद करवाते हैं कि ड्राई फिट में क्या होता है, इसको हैमर द्वारा हम फिट प्राप्त करते हैं, हैमर, इसमें हैमर का प्रयोग करते हैं, ठीक है। और ये भी हमारी थ्री टाइप की होती है, लाइट और मीडियम और हैवी, ठीक है। इसी प्रकार से फोर्स फिट जो होती है ये हम हाइड्रोलिक प्रेशर द्वारा फिट की जाती है। जो श्रिंकेज फिट होती है इसे हम जैसे जो हमारा होल का पार्ट होता है उसे हम गर्म करते हैं और जो हमारा शाफ्ट होता है वो बड़ा होता है। कहने का मतलब श्रिंकेज फिट उसे कहते हैं जहाँ पर हमारा होल का साइज़ क्या होता है, बहुत छोटा होता है और शाफ्ट का साइज़ हमारा बहुत अधिक होता है, मतलब कि होल से बड़ा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ये होता है श्रिंकेज फिट। इसका एग्जाम्पल होता है रेलवे के टायर और बैलगाड़ी के पहिए। आपने देखा होगा बैलगाड़ी के जो पहिए होते हैं उसमें एक बीच में क्या होता है, रिम चढ़ा होता है लोहे का। तो इसे कैसे चढ़ाते हैं, रिम को क्या कर देते हैं, पहले हम गर्म कर देते हैं खूब सारा। जब गर्म कर देंगे तो ये क्या होता है, थोड़ा सा इसका साइज बढ़ जाता है। जब बढ़ जाता है तो इसको जो लकड़ी का होता है रेलगाड़ी का पहिया, है ना, गांव में आपने देखा होगा बैलगाड़ी के जो पहिए होते हैं, तो बैलगाड़ी के पहिए के बीच में रिम चढ़ा होता है, तो जब इसको हम गर्म कर देंगे तो फैल जाएगा, फिर इसको इसके ऊपर चढ़ा देते हैं। जब चढ़ा देते हैं तो बाद में जब ठंडा होता है, सिकुड़ जाता है, तो इस प्रकार से ये टाइट हो जाता है। इसे, इसी को एग्जाम्पल है हमारा श्रिंकेज फिट का एग्जाम्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा सत, इसमें पूछा गया था टॉलरेंस का प्रकार क्या है। तो जब दोनों तरफ छूट दी जाती है, जैसे कोई भी हमारे साइज है सत्रह क्या है, बेसिक साइज है, जब बेसिक साइज के दोनों तरफ छूट दी जाती है, मतलब कि सत्रह से नीचे भी हमारा संख्या है और सत्रह से ऊपर, सत्रह का मतलब ये कि सोलह पॉइंट नाइन नाइन करके भी अगर कोई साइज आता है और सत्रह पॉइंट जीरो वन करके, मतलब बेसिक साइज से ऊपर और बेसिक साइज से नीचे अगर दोनों तरफ हमारी साइज आती है तो उसे हम बोलते हैं बायलेटरल टॉलरेंस। इस प्रकार से इसको और याद कर सकते हैं। यहाँ पे हम डिजिट प्लस माइनस देख लेते हैं, तो प्लस माइनस है हमारा दोनों तरफ छूट दी जा रही है। तो हाई लिमिट और दोनों हाई लिमिट भी है और लो लिमिट भी है, ठीक है। अगर यहाँ पे पूछा जाए हाई लिमिट साइज कितना होता है, तो हाई लिमिट साइज यहाँ पे आपका सत्रह पॉइंट जीरो वन हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा अगर यहाँ पे हाई लिमिट साइज पूछता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक्सपेंशन फिटिंग में, इस टाइप का एक क्वेश्चन आपका DMRC में पूछा गया था। एक्सपेंशन फिटिंग में शाफ्ट को ड्राई आइस में किस तापमान तक ठंडा किया जाता है? तो एक्सपेंशन फिटिंग में शाफ्ट को हम ड्राई आइस में किस टेम्परेचर पर रख, ठंडा किया जाता है, तो वो आपको टेम्परेचर याद होना चाहिए, माइनस सत्तर डिग्री सेंटीग्रेड पर हम ठंडा करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, यहाँ पे पूछा गया है एच का क्या अर्थ है, तो एच का यहाँ पे मतलब है होल का जो टॉलरेंस ग्रेड है आठ है, ठीक है। इस एच एट का मतलब क्या, होल का जो टॉलरेंस ग्रेड है कितना, I T eight है, तो I T eight क्या है, होल पर टॉलरेंस, होल पर टॉलरेंस दिया गया है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, यहाँ पे पूछा गया पचहत्तर का क्या अर्थ है। पचहत्तर का अर्थ है कि जो हमारा क्या है, हमारा बेसिक साइज है और किस पर है, तो यहाँ पे एच टाइप का होल है जिसका व्यास क्या है पचहत्तर एम एम, तो हमारा राइट आंसर बी ऑप्शन हो जाएगा। सेकंड अगला क्वेश्चन हमारा निगेटिव अलाउंस कितने प्रकार का होता है, तो हमने दो, आपको बताया था कि अलाउंस आपका दो प्रकार का होता है, पॉजिटिव अलाउंस और निगेटिव अलाउंस। फिर उनके दो प्रकार के होते हैं, निगेटिव अलाउंस हमारे दो प्रकार के होते हैं, अधिकतम निगेटिव अलाउंस और न्यूनतम निगेटिव अलाउंस। इसका हमने फिगर आपको बताया था कि अधिकतम निगेटिव अलाउंस का फार्मूला कैसे निकालते हैं, न्यूनतम निगेटिव अलाउंस का फार्मूला कैसे निकालते हैं। इसको हम बहुत अच्छे से क्लियर किए थे। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर हमने चैप्टर वाइज प्ले क्या है कि चैप जैसे कोई भी अगर चैप्टर एंड होता है तो वो चैप्टर चैप्टर वाइज हमने प्लेलिस्ट वहाँ पे एक तैयार कर दिया है। जैसे अगर ग्राइंडिंग के आपने वीडियो नहीं देखे तो ग्राइंडिंग के आप प्लेलिस्ट अलग है, लिमिट फिट टॉलरेंस के अगर आपने वीडियो नहीं देखे तो उसकी प्लेलिस्ट अलग है, अगर आपने लेथ मशीन के वीडियो आपने नहीं देखे तो उसके सात आठ नौ जितने भी पार्ट वीडियो हैं वहाँ पर बने हुए हैं प्लेलिस्ट वाइज, ठीक है। तो वहाँ पे सारे आपको वीडियो मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे लिमिट फिट, लिमिट और फिट के बी I S system के साइजों के कई कवर होने वाली स्टैंडर्ड रेंज है, तो जीरो से पाँच सौ एम यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, एक्सपेंशन फिटिंग में शाफ्ट को तरल नाइट्रोजन में किस तापमान तक ठंडा किया जाता है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा माइनस एक सौ नब्बे डिग्री सेंटीग्रेड पर क्या करते हैं एक्सपेंशन फिटिंग में। ये जब आपसे पूछा जाए तरल नाइट्रोजन तो राइट आंसर हो जाए हमारा माइनस एक सौ नब्बे। जब ड्राई आइस पूछा जाए, मतलब सूखी बर्फ़ है ना आइस, तो वहाँ पे हमारा राइट आंसर होता है माइनस सत्तर डिग्री सेंटीग्रेड। अगर नाइट्रोजन पूछ लिया तो माइनस एक सौ नब्बे डिग्री सेंटीग्रेड। ये हमारे राइट आंसर हो जाते हैं। अब आप, अब आपसे हम कुछ क्वेश्चन पूछते हैं, अगर आपको आते हैं तो आप कमेंट करके बताइएगा।
यहाँ पर आपको बताना है, क्वेश्चन हम आपसे पूछ रहे हैं, ये फिगर एक बना हुआ, ठीक है, फिर से यहाँ पे क्रिएट कर देते हैं, ये फिगर बना हुआ, इसमें आपको बताना है कि कौन सी फिट है, ठीक है। ये हमने एक फिगर आपको बना के दिया है, ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, इसमें आपको बताना है कि कौन सी फिट है, ठीक है फ्रेंड्स। ये जो आया आपका शाफ्ट है और ये होल है। सेकंड क्वेश्चन में आप ये पूछ लेते हैं, ठीक है, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन हो, नोट कर लीजिए। सेकंड क्वेश्चन हमने आपसे पूछा, ये क्वेश्चन नंबर टू कर लीजिए, इसको हमने होल कह दिया, ये हमारा शाफ्ट कह दिया। ये दो क्वेश्चन हो गए, इन क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है। तीसरा क्वेश्चन नोट कर लीजिए कैसा होगा। तीसरा क्वेश्चन हम आपसे पूछ रहे हैं, ये आप फिगर है, इसमें आपको बताना है कौन सी फिट है, ध्यान देना, इसमें आपको बताना है कौन सी फिट है। ये हमारी शाफ्ट है, ये हमारी होल है, ठीक है। फिगर आप बना लीजिए कॉपी में, इसमें आपको बताना है कौन सी फिट है। ये क्वेश्चन नंबर हमारा तीसरा, चौथा नंबर, एक क्वेश्चन और दे रहे, चार क्वेश्चन हो जाएंगे, है ना। तो क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार में ये क्या हो जाए, ये हमारा जो शाफ्ट, ये जो हमने शाफ्ट पहले बताया था, ये अब, अब क्या है हमारा होल है और ये हमारा शाफ्ट है, ठीक है। फिर से देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर चार में हमारा ये क्या हो जाए, ये हमारा शाफ्ट होल है और ये हमारा शाफ्ट है, क्वेश्चन नंबर चार। तो ये चार, चार जो हमारे चार क्वेश्चन दिए हैं, ये सभी फिगर को कॉपी में बना के आप हमारे व्हाट्सअप नंबर तिहत्तर बानवे चौरासी इक्कीस चौंतीस, जो आप जानते हैं, ऊपर आपको पीडीएफ में भी दिख गया होगा, तो ये चारों क्वेश्चन को फिगर बना के आपको उसकी फिट बतानी है, ठीक है। हम देखेंगे कि कितना आप सही कर पा रहे हैं। अगर इस क्वेश्चन को आप सही कर पा रहे हैं तो हम और अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे, नहीं आ, नहीं आ रहा है, गलत कर रहे हैं तो भी हम आपको बताएंगे, अगर कुछ नहीं करेंगे तो कुछ नहीं बताएंगे, ठीक है। तो ये इस व्हाट्सएप नंबर पे चारों को फिगर बना के आपको आंसर बताना है, इस, इस नंबर पे आपको भेजना है, ठीक है। चारों को फिगर बना के उनके फिट बतानी है, ये काम आपको करना है, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो जो भी आपकी दो घंटे बाद अपलोड होगी या दो तीन घंटे बाद जो बियरिंग चैप्टर की होगी, तो उस वीडियो को भी देखना मत भूलिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। बाय बाय, फिर मिलते हैं।